बिग अपडेट निकल के आ रही है। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे NEET UG और JEE Main 2021 के परीक्षा कार्यक्रम को लेकर एक आज बिग अपडेट आई है। आइए देखते हैं जो दैनिक जागरण ने उसमें लिखा है। तो जागरण ब्यूरो की तरफ से, नई दिल्ली की तरफ से एक अपडेट आई है कि कोरोना संक्रमण के कारण जो राष्ट्रीय स्तर की जो धीमी पड़ गई रफ्तार के बीच सरकार अब JEE Main और नीट का जो एग्ज़ाम है वो कराने के पक्ष में है और शिक्षा मंत्रालय की तरफ से जो है यहाँ पर विशेष बताया गया है कि अब JEE Main और नीट को ज़्यादा टालने के पक्ष में नहीं है। शिक्षा मंत्रालय के स्तर पर दोनों परीक्षाओं को जुलाई और अगस्त में कराने पर विचार चल रहा है, सहमति बन गई है। अगले दो से तीन दिनों में, यानी मान के चलिए दो तीन जुलाई तक ये परीक्षा कार्यक्रम जो है घोषित किया जा सकता है। तो अब ज़्यादा वक्त नहीं बचा और ये जुलाई और अगस्त में ही हो जाएगी परीक्षा और ये ए एक या दो तीन दिन में ही आपका जो है परीक्षा कार्यक्रम और बाकी चीज़ें जो हैं यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। शिक्षा मंत्रालय से जुड़े सूत्रों की मानी अगर जाए तो JEE Main और मेडिकल के दाखिले से जुड़ी राष्ट्रीय पात्रता सह परी, प्रवेश परीक्षा जो नीट है वो कार्यक्रमों में देरी की मुख्य वजह देश में कई राज्यों में कोरोना संक्रमण की रफ्तार जो तेज़ थी वही कारण था। इन राज्यों में महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश जैसे प्रदेश शामिल थे, जिसकी वजह से यहाँ समस्या आ रही थी। राज्यों से बच्चे हिस्सा लेते हैं क्योंकि इन्हीं राज्यों से और बाकी राज्यों से, सब राज्यों से हिस्सा लिया जाता है इसमें। ऐसे में इन राज्यों को दरकिनार करके परीक्षा कराना उचित नहीं था, तो इसलिए अब रफ्तार धीमी पड़ गई है। तो अब माना जा रहा है कि अगले दो हफ्ते में इन राज्यों में भी स्थिति और बेहतर हो जाएगी। ऐसे में जुलाई और अगस्त में ही परीक्षा को कराना ठीक होगा, नहीं तो तीसरी वेव भी आने की संभावना रहेगी जिससे और समस्याएं हो सकती हैं। तो उम्मीद करते हैं कि दो से तीन जुलाई तक ही आपका जो है ये विज्ञापन और कार्यक्रम घोषित होने के बाद आप अप्लाई कर पाएंगे और बाकी चीज़ें अपने तय समय पर होती रहेंगी। तो जैसे ही कोई और अपडेट आती है नीट और JEE Main से हम आपको अवगत कराएंगे। तब तक बने रहें चैनल पर, सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।